हेलो गाइस, तो आज बना रहे हैं राजस्थानी तोरी की और मूंग दाल की सब्जी। तो सो गाइस मेरे वीडियो में बने रहिए, चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हेलो गाइस, इसमें हमने दो चम्मच तेल ले लिया है, इसके अंदर जीरा ऐड कर लिया है, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, एक लाल मिर्ची। अब इसमें अंदर रेड मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक। अब ये गिलास पानी ऐड करेंगे, देख सकते हो राजस्थानी स्टाइल में बना रहे हैं। तो सो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट लाइक ज़रूर करना, मेरी रेसिपी अगर पसंद आए तो आगे शेयर ज़रूर करना। तो अब इसके अंदर हमने पहले से कटिंग करके रखी है तोरी, जो कुछ लोग तुरैया कहते हैं, कोई तोरी कहते हैं, तो राजस्थान में हम तोरी कहते हैं। अब इसके अंदर हम पहले मूंग दाल ऐड कर ले रहे हैं जो हमने भिगो के रखी थी थर्टी मिनट पहले। तो देख सकते हो हमने अभी इसके अंदर ऐड कर ली है। तो आपको भी इसी तरह ऐड कर लेना है तड़का लगाने के बाद। तो <clears throat> हमने अभी तोरी काट के रखी थी पहले से, देख सकते हो। तो इसको ऐड कर लिया है। अब इसको अच्छे से पकाएंगे कम से कम टेन मिनट। तो सो गाइस बहुत ही टेस्टी सब्जी बनने वाली है, तो वीडियो में बने रहिए, एंड तक देखिए। मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। तो सो गाइस इसको टेन मिनट तक अभी पकाएंगे। तो देख सकते हो अभी थोड़ा पानी कम हो चुका है। तो सो गाइस समझ जाओ कि पानी अगर अभी इसके अंदर जल गया है, सब कुछ सूख गया है, तो ये बनकर तैयार होने लग रही है। तो सो गाइस ऐसे ही इसी तरह बनाना है आपको। तो देख सकते हो पानी हल्का सा एकदम थोड़ा सा रह गया है, थोड़ा उसको भी हम और पकाएंगे कम से कम दो मिनट। तो देख सकते हो रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। तो सो गाइस कैसे लग रही है मेरी रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आगे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। Thank you so much. अपना ढाबा रेसिपी में आपका स्वागत है। देख सकते हो गाइस तो क्या बनकर तैयार हुई है, ऐसा लग रहा है कि अभी कभी खाने को मन कर रहा है। तो सो गाइस आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी तो कमेंट में ज़रूर बताना। तो खाने के लिए रेडी है। हम थोड़ा सा ऊपर से धनिया ऐड कर ले रहे हैं थोड़ा और इसका स्वाद और टेस्ट के लिए। तो thank you so much.